हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Shikha Gupta और जैसा कि ये नया चैनल है PS Corner और हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं। आप सभी अगर हमारे साथ रहे तो हो, उम्मीद करती हूँ जल्दी हम इस पर लाइव क्लासेस भी शुरू कर पाएंगे। आ, जैसा कि यूट्यूब की पॉलिसी है, जब तक हज़ार सब्सक्राइबर नहीं हो जाते हैं तो हम किसी भी चैनल पर मोबाइल से लाइव नहीं कर सकते हैं। और अभी की जैसा पता है, एक तो कोरोना चल रहा है, लॉकडाउन चल रहा है, ऊपर से अभी सेटअप भी नहीं है अपने पास, तो इसलिए मोबाइल से ही लाइव करना पड़ेगा। तो अभी लाइव की सुविधा अपने पास नहीं है। आ, अगर आप लोग हमारे साथ देंगे और इस थोड़ा सा शेयर करेंगे इन वीडियोस को तो ज़रूर जल्दी से हज़ार लाइव हो जाएंगे। तो आज का जो ये वीडियो है वो हमने बनाया एकदम करंट टॉपिक पे, जो है Tauk'tae Cyclone, ताउते chakravat. अभी आया हुआ है, दो दिन से लगातार बारिश हो रही है। अठारह उन्नीस तारीख जो है रेड अलर्ट जारी किया गया था। तो वैसे तो इस टॉपिक पर ही मैं कल ही एक वीडियो बना चुकी हूँ, लाइव किया था मैंने अपने Facebook Page पे। अगर आप वहाँ जुड़े हुए हैं तो आपने ज़रूर देखा होगा। अगर आप वहाँ नहीं जुड़े हुए हैं तो आज आप ये वीडियो देखिएगा, ठीक है। तो बेसिकली जो ताउते chakravat है, इसका नाम कैसे पड़ा, इनका नाम कैसे रखा जाता है और क्यों इनका नाम रखने की ज़रूरत पड़ती है, तो ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो कई लोगों का ये मानना है कि ताऊ नाम है तो हरियाणा ने रखा होगा। जी नहीं, ऐसा नहीं है। बेसिकली पूरे वर्ल्ड में जो है छः जो हैं रीजनल सेंटर्स हैं मौसम, जो मौसम के बारे में जिनको विशेषता हासिल होती है, पूरे विश्व में छः ऐसे मौसम विभाग केंद्रित किए गए, नोटिस बनाए गए हैं। तो जो भारतीय मौसम विभाग है आईएमडी, उन छः में से एक आर एम RSMC है। RSMC क्या होते हैं? रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर, यानी कि प्रादेशिक मौस, विशेष मौसम केंद्र, ठीक है। उनमें से एक है भारत, छः में से, तो काफ़ी गर्व की बात है हमारे लिए। और भारत क्या करता है, इन जो RSMC का काम होता है, किसी भी cyclone जो उष्णकटिबंधीय chakravat आते हैं, उन चक्रवातों का एक तो नाम रखना और दूसरा उनके बारे में चेतावनी जारी करना, ये काम होता है RSMC का। अब भारतीय मौसम विभाग जो है, इनका नाम क्या खुद ही रख देता है, जैसे भारतीय नाम रख देगा सारे, या इनका नाम औरों से भी पूछ के रखा जाता है और देशों की भी इसमें राय ली जाती है, या चेतावनी किनको दी जाती है। तो होता क्या है, जो भी भारतीय मौसम विभाग से जुड़े हुए देश होंगे तो उनमें ये चेतावनी जारी की जाएगी भारतीय मौसम विभाग के द्वारा। दूसरा जो है, इनका नाम भी उनकी राय से रखा जाएगा। तो भारतीय मौसम विभाग ने 2004 से ये नाम रखना शुरू किया था। तो उस समय आठ देश इससे जुड़े थे, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, मालदीव्स, श्रीलंका, इसके अलावा ओमान और थाईलैंड। ये टोटल आठ देश हो गए। आप इनको याद कर लेना अच्छे से, कौन कौन से: भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, मालदीव्स, श्रीलंका, इसके अलावा ओमान और थाईलैंड, ठीक है। ओमान अरब देश हो गया, थाईलैंड जो है भारत के दक्षिण पूर्वी एशिया में आ गया, ठीक है। तो ये आठ देश हैं। तो 2004 में ये आठ देश थे। तो इन आठ देशों के जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर है नाम का, जैसे अगर हम इन सारे देशों को देखें तो सबसे पहले आता है बांग्लादेश, क्योंकि उसका नाम शुरू होता है बी से।
उसके बाद आता है इंडिया, क्योंकि उसका नाम शुरू होता है आई से, और इंडिया के बाद आता है मालदीव्स, क्योंकि उसका नाम शुरू होता है एम से। तो इस प्रकार से जो इनका नाम है वो रखा गया था अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से, ये अपना नाम दे, नाम की लिस्ट दे देते थे। 2018 में पांच और देश इससे जुड़ गए। पांचों जो देश हैं वो अरब देश हैं। कौन कौन से हैं? यमन, कतर, यूएई, सऊदी अरब और ईरान। ठीक है, तो इस प्रकार से 2018 से टोटल 13 देश इसमें हो गए जो भारतीय मौसम विभाग से जुड़े हुए हैं। तो ये 13 देश मिलकर नाम रखते हैं और इन 13 ही देशों में चेतावनी जारी की जाती है भारतीय मौसम विभाग के द्वारा। नाम का क्रम क्या रहता है मैंने आपको बता ही दिया, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में रहता है। अब जो ये आ, नाम रखे जाते हैं, कैसे रखे जाते हैं, तो ये तेरह देश हैं, ये तेरह देश मिलकर तेरह तेरह नाम सजेस्ट कर देते हैं, यानी हर एक देश तेरह नाम की लिस्ट भारतीय मौसम विभाग को भेज देता है। तो टोटल कितने नाम हो गए? तेरह गुणा तेरह, एक सौ उनहत्तर, यानी वन सिक्सटी नाइन जो है नेम्स की एक लिस्ट बनाई जाती है। अप्रैल 2020 में ही भारतीय मौसम विभाग ने ये एक सौ उनहत्तर नामों की लिस्ट जो है प्रकाशित की थी कि कौन कौन से नाम हैं, और इस लिस्ट में से पांचवा नाम है ताउते चक्रवात जो अभी आया हुआ है। तो ये नाम रखा है म्यांमार ने। इसका मतलब क्या होता है, म्यांमार में एक ताउते नाम की छिपकली होती है, ठीक है, एक छिपकली होती है गेको। अगर आप एनवायरनमेंट पढ़ते होंगे, एनवायरनमेंट में आपने पढ़ा होगा ये नाम गेको छिपकली। तो एनवायरनमेंट के हिसाब से एक विशेष प्रकार की छिपकली होती है, उतनी डिटेल में हम नहीं जाएंगे। म्यांमार में छिपकली मिलती है और म्यांमार ने बोला था कि भाई मैं तो ये नाम सजेस्ट करता हूँ, अब उसकी इच्छा है छिपकली के नाम पे से, तो छिपकली का नाम होता है ताउते। तो इस चक्रवात का नाम म्यांमार ने रखा है। पांचवा नाम है ये उस लिस्ट में। इससे पहले कि इससे पहले चार नाम रखे जा चुके हैं ऑलरेडी। निसर्ग जो कि बांग्लादेश ने रखा था, निसर्ग चक्रवात आया था जून में और arab sagar में ये आया था। भारत में इसका प्रभाव इतना नहीं हुआ था, अफ्रीका में ज़्यादा रहा था, सोमालिया की तरफ। दूसरा चक्रवात आया था गति, गति नाम रखा था भारत ने, इंडिया सेकंड नंबर पे आता है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, और इसका प्रभाव जो है महाराष्ट्र पे पड़ा था, arab sagar में ये चक्रवात आया था लगभग 21 नवंबर के आसपास। तीसरा चक्रवात था निवार, निवार जो चक्रवात आया था वो भी नवंबर में आया था, 23 नवंबर के आसपास, 2020 में ही आए थे जो सारे चक्रवात हैं, क्योंकि मैंने बताया अप्रैल 2020 में ये लिस्ट आई थी, तो जून में आया था निसर्ग और 21 नवंबर के आसपास आया था गति, 23 नवंबर के आसपास आया था निवार, ये बंगाल की खाड़ी में आया था और तमिलनाडु वाले तटों पर उन्होंने ज़्यादा हानि पहुंचाई थी। इसके बाद आया था बुरेवी, बुरेवी जो चक्रवात आया था, बुरेवी आया था, ये भी नवंबर में आया था, 30 नवंबर के आसपास, और ये जनरली श्रीलंका के आसपास ज़्यादा केंद्रित था, श्रीलंका को ज़्यादा हानि पहुंचाई थी। भारत के जो केरल और तमिलनाडु के दक्षिणी इलाके हैं वहाँ पे थोड़ा इससे बारिश वारिश हुई थी। ठीक है, तो इस प्रकार से चार पहले आ चुके हैं, निसर्ग, गति, निवार और बुरेवी। और पांचवा जो नाम है वो है ताउते, जो कि म्यांमार ने रखा है और ये अभी आ ही रहा है, arab sagar में आया हुआ है और भारत के महाराष्ट्र गुजरात के तटों पर काफ़ी वर्षा, काफ़ी जान माल की हानि इससे होने की संभावना है।
तो ये हो गए इन चक्रवातों के बारे में। इनका नाम कैसे रखा जाता है मैंने आपको बता ही दिया। ताउते का मतलब क्या होता है। अच्छा, अब इनका नाम रखने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? बेसिकली होता क्या है, देखो अगर मान लो पहली चीज़ कि किसी भी चीज़ की हमें स्टडी करनी है ना तो उसका नाम होना चाहिए। जैसे अगर मैं जैसे मान लो मैं Cyclones का नाम ही नहीं रखूँगी तो सारे cyclone एक जैसे होंगे, लेकिन सारे chakravat एक जैसी तबाही तो नहीं मचाते, एक ही जगह पर तबाही नहीं मचाते। तो अलग अलग चक्रवातों के नाम उनसे उनका अध्ययन करना आसान हो जाता है कि भाई हाँ हम इस chakravat की बात कर रहे हैं। जैसे अगर आप देखेंगे गूगल पे सर्च करेंगे गति cyclone, गति chakravat, तो आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी उस गति chakravat की, कहाँ पर आई थी इससे बारिश, कहाँ हुई थी, क्या क्या रहा था, तो ये सारी डिटेल आपको उसमें मिल जाएगी गति chakravat की। तो ऐसे अलग अलग चक्रवातों की अलग अलग डिटेल मिल जाएगी। तो नाम रखने से एक तो ये सहूलियत हो जाती है कि अध्ययन की सुविधा हो जाती है उसमें। दूसरा क्या होता है कि अब देखो दूसरी तरीके से क्या होता है कि हम नाम ऐसे रख सकते हैं कि भाई उनके अक्षांश और देशांतर के आधार पर नाम रख सकते हैं कि इसकी उत्पत्ति यहाँ हुई थी तो ये अक्षांश और देशांतर के आधार पर chakravat का नाम रख दिया। लेकिन उससे क्या होगा कि अब भारत की बात कर लें, और देशों की हम बात नहीं कर रहे, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, इनकी बात नहीं कर रहे, भारत की बात कर लें तो भारत में शिक्षा का स्तर अभी काफ़ी कम है, बहुत कम जनसंख्या है जो शिक्षित है, है ना, हंड्रेड परसेंट तो पता नहीं हम कब पहुँचेंगे। तो अब मान लो अगर हम किसी को अक्षांश देशांतर के रूप में वार्निंग जारी करें, चेतावनी जारी करें, तो आधे लोगों को तो समझ ही नहीं आएगा। और जैसे अब मान लो ताउते chakravat है तो ये हर किसी को पता है, मतलब घर में मम्मी दादी भी आपको ताउते chakravat बोलते, ताऊ ताऊ तो एटलीस्ट बोलती नजर आ जाएंगी कि ताऊ आ रहा है, ताऊ आ रहा है, <laughs> ठीक है। तो आसान हो जाता है उसकी चेतावनी जारी करना। तो इसलिए इनके नाम रखे जाते हैं जिससे चेतावनी जारी करना आसान हो जाए और दूसरा अध्ययन की सुविधा हो जाए, तो इसलिए इनके नाम रखे जाते हैं। तो होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अच्छा, कुछ लोगों का ये पूछना था कि मैम जो उष्णकटिबंधीय chakravat होते हैं ये स्थल पर आगे ख़त्म हो जाते हैं, तो राजस्थान में क्यों आ रहा है, जबकि राजस्थान की तो कोई तटीय सीमा नहीं है, फिर ये उष्णकटिबंधीय chakravat राजस्थान में क्यों बारिश कर रहे हैं? देखिए, जो उष्णकटिबंधीय chakravat होते हैं उनकी आ, उनकी जो संरचना होती है उसमें सबसे जो केंद्रीय भाग होता है वो होता है chakravat की आंख या नेत्र, ठीक है। तो वहाँ पर जो है वो जल पर होना जरूरी है, क्योंकि जो आ, जल की गुप्त ऊष्मा होती है, जल की गुप्त ऊष्मा मतलब जो जल जलवाष्प में बदलता है, यानी वाष्पीकरण की जो गुप्त ऊष्मा होती है उससे उसको एनर्जी मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तो जब जल ही नहीं होगा तो वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा नहीं होगी, तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए जो है जल का होना जरूरी है। लेकिन जैसे ये स्थल से टकराते हैं इनकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन वो है नेत्र, नेत्र जल पर होना जरूरी है। बाकी की जो बॉडी है उस उष्णकटिबंधीय chakravat की, जो उष्णकटिबंधीय chakravat होते हैं उनका क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, और इतना बड़ा क्षेत्रफल होता है कि इसका काफ़ी बड़ा भाग जो है स्थल पर भी रहता है, तो वहाँ पर बारिश, हवा तेज चलना, ये सारी गतिविधियाँ होती हैं। तो इसलिए राजस्थान में भी इसका प्रभाव पड़ रहा है। वरना तटीय इलाके जो हैं गुजरात, महाराष्ट्र, वहाँ पर तो ज़्यादा प्रभाव है, उतनी जान माल की हानि तो राजस्थान में एक्सपेक्टेड नहीं है, बट हाँ उसकी उष्णकटिबंधीय chakravat का जो दीवार है या बाकी का जो क्षेत्र है, भित्ति वाला क्षेत्र, भित्ति के बाद वाला क्षेत्र, वो तो स्थित है राजस्थान में, इस कारण वहाँ पर भी जो है बारिश हो रही है काफ़ी ज़्यादा। तो ये वाली बात है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो स्थलीय क्षेत्र है वहाँ पे बिल्कुल ही बारिश वगैरह नहीं होती। तो नेत्र का होना जल पर जरूरी है। इसकी जो कंडीशन होती है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की, वो ये होती है कि जो जल का तापमान है वो न्यूनतम 27 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। और यही वजह है कि इस समय पिछले साल भी मैंने एक यूट्यूब पर वीडियो बनाया था, जो मेरा पुराना चैनल था उस पर, कि अप्रैल मई में इतनी बारिश क्यों होती है। उसकी वजह यही है कि मार्च में जो है 21 मार्च को जो विषुव होता है उस समय सूर्य होता है विषुवत रेखा पर सीधा चमकता है और उसके बाद जो है उत्तरी गोलार्ध में आगे बढ़ने लगता है और 21 जून को जो आ, समर सॉलिस्टिस होता है यानी ग्रीष्म संक्रांति होती है उस पर जाकर कर्क रेखा पर स्थित हो जाता है, यानी कर्क रेखा पर सीधा चमकता है 21 जून को। तो मार्च से जून का जो समय होता है उसमें सूर्य धीरे धीरे उत्तरी गोलार्ध में आगे बढ़ रहा होता है कर्क रेखा की ओर। अब क्या होगा, जैसे ही मान लो सूर्य कर्क रेखा पर पहुंचेगा तो उस बीच में तो हिंद महासागर से गुजरेगा। विषुवत रेखा से जब भारत की कर्क रेखा भारत पर स्थित है वहां बढ़ेगा तो बीच में हिंद महासागर आएगा। तो हिंद महासागर पर जब सूर्य सीधा चमकता है तो उसके जल का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस या उससे ज़्यादा हो जाता है। इस वजह से अप्रैल मई का जो समय होता है उस समय उष्णकटिबंधीय chakravat ज़्यादा आते हैं, क्योंकि जैसे ही जून आया तो जून के समय तो सूर्य जाके टिक गया भारत के ऊपर, तो वो तो स्थलीय निकाय है, स्थल पर उष्णकटिबंधीय chakravat नहीं उत्पन्न होते, सिर्फ जल पर ही होते हैं। यही वजह है कि अप्रैल मई में ये chakravat आते हैं और अप्रैल मई में उष्णकटिबंधीय chakravat उत्तरी हिंद महासागर में आते हैं, ठीक है। तो अप्रैल मई में हर साल ही थोड़ी बहुत बारिश होती ही है राजस्थान में, ये तय है। आ, तो इसका सवाल इनको बोलते हैं स्थानीय chakravat, है ना, या स्थानीय निम्न वायुदाब के कारण ये chakravat बनते हैं। क्योंकि अगर हम पूरी पृथ्वी की बात करें तो पूरी पृथ्वी पर जो निम्न वायुदाब बनते हैं वो तो जीरो डिग्री पर और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध यानी आर्कटिक वृत्त और अंटार्कटिक वृत्त पर बनते हैं। लेकिन ये स्थानीय chakravat बनते हैं जो सूर्य की शिफ्टिंग के कारण कहीं तापमान बढ़ गया तो उसके कारण निम्न वायुदाब बन जाता है और उन निम्न वायुदाबों के कारण ये वर्षा होती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much. इस चैनल को थोड़ा सा प्रमोट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, जिससे ये चैनल थोड़ा ग्रो कर जाए। फिर इस पर वीडियो बनाएंगे। अगर थोड़ा अच्छा रहा रेस्पॉन्स आपका तो कोशिश करेंगे कि हम भी एक टीम आपके लिए लेकर आएँ, प्रॉपर सेटअप के साथ आएँ, अच्छे वीडियोस बनाएं, यूज़फुल कुछ geography के अच्छे कोर्सेज लेकर आएँ आपके लिए। आ, तो हमारे लिए आप दुआ करिए <laughs> और सपोर्ट करिए हमें। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।